सहने में जो आनंद है भोगने में नहीं है, विश्वास करो। ये भोगी सब देखो मच्छर नहीं उड़ाए उड़ते, सच्ची मानना। छोटी छोटी बातें, छोटे छोटे विकार, कल्पनात्मक भय, ये सब मच्छर है, ये सब आकर के प्रेरित करते। क्लेशित अशांत, नींद नहीं आ रही, नाना प्रकार की चिंताएं ग्रसित। और आप अगर मधुकरी भी मांग के रूखी सूखी मिली खाए तो आराम से छह की जगह आठ घंटे सो गए, क्या परेशानी। सहने से जो शीतलता मिलेगी, जो आनंद मिलेगा, जो अमृत मिलेगा, वो भोगने से नहीं मिलेगा, विश्वास कर लीजिए। और जिन लोगों के हृदय में ये धारणा बैठ गई है कि मैं तो गृहस्थ हूं, ये तो विरक्तों की बात कर रहे होंगे, सच्ची मानिए ये गृहस्थ विरक्त बाहरी मार्ग की बात है, आंतरिक हम सब एक पिता के बच्चे हैं। हम का एक ही आनंद प्राप्त करने का केवल भाव रखना है। हमारे अंदर ये भाव नहीं होना चाहिए कि हम गृहस्थ हैं और भोग भोगे, हमारे लिए तो छूट है, पास दे दिया भगवान ने। ये बेचारे अभागी हैं बाबा जी लोग। हाँ, हम तो बड़े भाग्यशाली, हमें पास मिल गया कि भोगो, परम पद में आरूढ़ हो जाओ। जैसे भ्रम बैठ गया हो तो स्वयं श्री भगवान के मुख के वचन है, स्वयं भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी कह रहे हैं, कुटुंबे सुन सज्जेत न प्रमादेत कुटुंब्यपि विपश्चिन्न स्वरं पश्येत् द्रष्टुमपि दृष्टवत्। हे प्रिय उद्धव, ये जो गृहस्थ में है पुरुष, कुटुंब के भरण पोषण में लगे हुए हैं, इनको चाहिए कि ये अपने परिवार में आसक्त ना हो। भगवान आदेश कर रहे हैं, जगत गुरु हैं, हम सबके स्वामी हैं। बड़ा कुटुंब हो तो भी वो भजन में ये प्रमाद न करे कि हम तो परिवार के पालन पोषण में ही, व्यापार नौकरी आदि में ही अपने समय को लगाए हुए हैं। भाई हमें तो समय भजन का नहीं मिलता, सत्संग का नहीं मिलता, ठाकुर सेवा का नहीं मिलता, बड़ा परिवार है। तो स्वयं भगवान कह रहे हैं प्रमादेत कुटुंब्यपि न, वो प्रमाद ना करे बड़ा कुटुंब जान करके कि हमें तो बहुत व्यापार नौकरी के द्वारा धन कमाना है, परिवार का भरण पोषण करना है, भजन पूजन नाम जप ये सब बाबा जियों के नाम है, उनको करना है। भाई हम गृहस्थ हैं, हम खूब भोग भोगें, परिवार में ऐसे खूब आसक्त रहें और बाद में ठाकुर जी विमान लेके आएंगे कि बैठो इसमें चलो, बड़े कृपा की तुमने। बहुत सावधान। आपको लग सकता है कि हम गृहस्थी में हैं, इतना सब करते हैं, भजन कैसे हो सकता है? आप अभ्यास करें, अभ्यास से सब हो सकता है। जब एक चक्रवर्ती सम्राट महाराज अम्बरीश संपूर्ण राज्य का पालन करते हुए भजन कर सकते हैं, तो ये हमारे प्रभु ही हमें ऐसे आचरण करके दिखा रहे, वो भगवत स्वरूप है। तो हम भी तो प्रभु के बच्चे हैं। हमें अगर छोटा सा परिवार मिला है, 10 20 25 लोगों के भरण पोषण की सेवा मिली है, तो हम बहादुरी के द्वारा खूब व्यापार नौकरी आदि करते हुए, भगवत स्मरण करते हुए, सत्य का पालन करते हुए, धर्म का पालन करते हुए अपनी जीवन यात्रा पूरी करें। यदि हम परिवार में आसक्त होकर प्रमादवश ऐसा कि मुझे भजन करना, संयम से रहना, ये ये सब मेरे विषय नहीं है, भूल मत करो। हम सब भगवत कार्य के लिए आए हुए हैं। जैसे कई बार चर्चा में कहा है, प्रभु ने चौरासी लाख योनियों से हमें निकाल कर बीच चक्र से और मनुष्य शरीर दिया है। ये हमारे किसी कर्म का फल नहीं है। कोई ऐसा ना सोचे कि हमने कर्म किया तो मनुष्य बने। सुअर कुत्ता गधा चिड़ई चुनगुन बन के कौन सा कर्म किया भाई जिससे मनुष्य बनते? ये तो केवल कृपा सिंधु की अहेतु की कृपा से मनुष्य जन्म मिला। चूको मत, बहुत विचित्र संसार है, इतने भयानक भयानक कष्ट हैं जीवों को, पूछो मत। सावधान हो जाओ, एक एक कदम संभाल संभाल करके चलो। जब प्रभु ने भेजा तो जो वैराग्य मार्ग के पथिक बने उनसे प्रभु ने पूछा कि तुम जाओ और मृत्यु लोक में मेरा भजन करके मुझे प्राप्त हो। बोले ठीक है प्रभु, जैसी आज्ञा। लेकिन एक ने कहा कि प्रभु हम बिना दुल्हन के नहीं रह सकते, बिना लड़का बच्चा के नहीं रह सकते, बिना संसार के सुखों के नहीं रह सकते। तो बोले दिया, जाओ ये सब दिया, लेकिन मेरा विस्मरण न होने पावे, ये ध्यान रखना। प्रभु ने तुम्हें भेजा है एक जन्म केवल, आप सतत स्मरण कर ले तो आप इस संसार चक्र से मुक्त हो जाएंगे। आप बिना इन भोगों के नहीं रह सकते थे, इसलिए गृहस्थ धर्म में आपको प्रभु ने ये सब सृष्टि के भोग दिए, लेकिन शर्त है उनको भोगते हुए तुम भगवत स्मरण करो। इनको था कि तुम वैराग्य से युक्त होकर तदाकार वृत्ति के द्वारा भगवत स्मरण करते हुए अपना कार्य पूरा करो। कार्य दोनों को एक ही है, भजन करते हुए जीवन व्यतीत करना। ये वैराग्य प्रधान है और वो राग युक्त दिखाई देते हैं, लेकिन अंदर से उनका भी चिंतन निरंतर भगवत स्वरूप का हो, तब दोनों भगवत प्राप्त हो जाएंगे। जैसे यहां भारत सरकार का आदमी कहीं बाहर भेजा जाए, वो कह दे कि हमें वहां बंगला चाहिए, गाड़ी चाहिए, लड़का लड़की चाहिए, ब्याह, ये सब पास कर दिया, जाओ इतने वर्ष तक विदेश में रहकर हमारे देश का काम करके वापस आ जाओ।
अब वहां वो गया और खूब बच्चों को पढ़ाना लिखाना और ये सब इसी में पूरा समय व्यतीत किया। और जब लौट के आया, पूछा प्रधान कार्य किया जिसके लिए तुम्हें सुविधाएं दी गई? बोले नहीं, वो तो बच्चे का ब्याह, पढ़ाना लिखाना सब इसमें समय गया, तो वो दंड का अधिकारी होगा, क्योंकि तुम्हें सारी सुविधा मिली थी राजकीय कार्य करने के लिए, राजकीय कार्य को विस्मरण कर लिया तो फिर उसका परिणाम तुम्हें भुगतना पड़ेगा। ऐसे ही हम आए हुए हैं साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, पाई न जे परलोक संभारा, सो परत्र दुख पावई, ये दंड है। सो परत्र दुख पावई, सिर धुनि धुनि पछताए, काल ही कर्म ही ईश्वर ही मिथ्या दोष लगाए। बड़ा कुटुंब हो तो भी भजन में प्रमाद ना करे, प्रभु ऐसा आदेश कर रहे हैं। बुद्धिमान पुरुष को ये बात समझ लेनी चाहिए कि इस लोक की जितनी वस्तुएं हैं सब दिखावटी हैं। जैसे एक जादूगर आता है गांव में, दर, देखा है ऐसा, जब स्कूल जाते थे तब देखा गांव में एक आया, वो एक टोकरी सी लिए हुए था, पूरे डमरू बजाया, गांव के सब लोग एकत्रित हुए और सबसे पूछता तुम्हें क्या चाहिए, तो बोले हमें अमुक वस्तु चाहिए। उसी पहले टोकरी सबको दिखा दी, कुछ नहीं, फिर जो सब टोकरी से निकालता रहे सब रख दिया। एक व्यक्ति उसमें से एक नारियल का वो फल जो है खाने की चीज, उसका खाना नहीं, छूना नहीं, केवल देख सकते हो, छुए तो जादू का है। तो इस सृष्टि को इंद्रजाल कहा गया है, माया के द्वारा रचित सबसे बड़ा जादूगर श्री हरि अपने जादू के द्वारा ये विस्तार किए हुए है। छूना नहीं कुछ, अंदर से कहीं राग मत कर लेना किसी वस्तु में, तो सच्चिदानंद रस का अनुभव प्राप्त कर लोगे। अगर छुओगे तो पेट भरेगा नहीं, क्योंकि जादू की वस्तु है, तृप्ति होगी नहीं, आज तक नहीं हुई। खूब भोगते हुए जीवन केवल भ्रमात्मक लग रहा है, खाते चले जा रहे, इतना जीवन हो गया, भोगते चले जा रहे, आज तक तृप्ति नहीं। क्यों? क्योंकि सब झूठी वस्तुएं हैं, सब नाशवान वस्तुएं हैं, सब मायिक वस्तुएं हैं। ये और समझे न समझे, लेकिन आप तो परमार्थ के लिए चयन किए गए हो, चाहे गृहस्थ हो चाहे विरक्त हो, दोनों प्रभु के शरणागत हो, आपका तो लक्ष्य दृढ़ होना ही चाहिए। प्रभु स्वयं कह रहे हैं जितनी इस लोक में वस्तुएं आप देख रहे हो वो सब झूठी है, सब माया के द्वारा रचित है, स्वप्न के समान है। उमा कहूं मैं अनुभव अपना, सतहरि भजन जगत सब सपना। ऐसे ही अन्य लोकों की जो भोग वस्तुएं हैं वो भी थोड़ा दिव्य है, दिखाई देती है, पर है वो भी स्वाप्निक, वो थोड़ा अच्छे स्वप्न है। ये मलिन माया के द्वारा रचे हुए तिनके से लेकर ब्रह्मलोक तक ये सब मायिक है, ऐसा मन में बैठा लो, और यही सत्य है, स्वयं जगत गुरु भगवान कह रहे हैं। पुत्र दाराप्त बंधु नाम संगमः पांथ संगमः अनुदेहं वियन्ते ते स्वप्नो निद्रानुगो यथा।
पुत्र पुत्रदाराप्तबन्धूनां सङ्गमः पान्थ सङ्गमः अनुदेहं वियन्त्येते स्वप्नो निद्रानुगो यथा।
भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी कह रहे हे उद्धव, ये जो पत्नी, पुत्र, भाई, बंधु और अपने बुजुर्गजन ये जितने भी हैं, इनका जो मिलना है ये सब ठीक ऐसे है जैसे कोई बटोही रास्ता में चलता है और प्यास लगी तो जब पौशाला में जाता है तो बहुत लोग मिल जाते हैं, पानी पिया चल दिए। जैसे ही स्टेशन में गए तो देखा बहुत से यात्री हैं, वो विलंब से आनी है गाड़ी तो बैठकर बातचीत करते हैं, चाय पीते हैं, हंसते हैं। जब गाड़ी आ गई तो अपनी अपनी टिकट के अनुसार हम चल देते हैं। ठीक जैसे पौशाले का मिलन, जैसे स्टेशन का मिलन, जैसे मेला में मिलन, बिल्कुल ठीक ऐसे ही परिवारजनों का मिलन है। स्वयं प्रभु कह रहे हैं, इस बात पर विश्वास करो, मनन करो। ये हमारा जो शरीर संबंध का जाल फैला हुआ है, सुत बनितादि जान स्वार्थ रत ना करुणे सभी से, तात मात सुत दार देह में मति अरुझय मति मंदा, हित किशोर को है चकोर तू लखी वृंदावन चंदा। जैसे स्वप्नों नींद टूटने तक ही रहता है, वैसे ही ये जितनी मिलन जुलन वाली संबंधी हैं, वृत्तियां हैं, ये बस जब तक श्वास चल रही तब तक, इसके बाद श्वास छूटी कोई तुम्हारा नहीं। जैसे स्वप्न है, नींद में हो तो सब व्यापार दिखाई दे रहा, जगे तो केवल आप थे। ऐसे ही जब यहां से जाओगे तो हंसा अकेला उड़ा, जिंदगी में लाखों का मेला जुड़ा, हंसा जब जब उड़ा तो अकेला उड़ा। ये बैठा लो हृदय में। आप अभी अगर शरीर छोड़ने का समय आए तो सिर्फ आप अकेले होंगे। आपने जो जो कर्म किए हैं, जो जो आपने राग द्वेषात्मक संस्कार बैठा ले, उन्हीं के अनुसार आपकी गति होगी। बड़ा दुर्लभ मनुष्य शरीर दिया और आपने भगवत प्राप्ति का उपाय नहीं किया तो बहुत बड़ी हानि की बात हो गई। इत्थम परिमृशन मुक्तो गृहे स्वतिथिवद वसन न गृहेरनुबध्येत निर्ममो निरहंकृतः। इसलिए गृहस्थ को चाहिए कि इस विचार से अपनी बुद्धि को युक्त रखे कि जितना हमारा परिवार है ये पौशाला में मिले हुए व्यक्तियों की तरह है। जब मुझे जाना होगा तो सिर्फ अकेले अपने कर्मों का बोझा लेकर जाना होगा। प्रभु कह रहे हैं गृहस्थ को चाहिए इस प्रकार विचार युक्त रहे और गृहस्थी के काम धंधों में फंस करके भगवत भजन का विस्मरण न कर दे।
ऐसे हैं गृहस्थी के ऐसे जंजाल है, भजन की तो बात जाने दो, चैन नहीं है, विश्राम नहीं है, कितनी कामनाओं की भीड़ लगी हुई है। गृह कारज नाना जंजाला, ते अति दुर्गम शैल विशाला, यही सरावत अति कठिनाई, राम कृपा बिनु आए न जाई। पूज्य श्री गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बड़े बड़े पहाड़ हैं ये गृहस्थी की कामनाएं, जिनको लांघ कर सत्संग तक आना, भजन करना, ये तो बहुत कठिन है। भगवत कृपा से ही कोई ऐसा जो गृहस्थी में है, सत्संग करता है, शास्त्र स्वाध्याय करता है, ठाकुर सेवा करता है, शरणागत होकर भजन करता है, वो तो कोई बिरले ही कृपा पात्र जन है। जो परिवार में आसक्त हो जाता है, घर में आसक्त हो जाता है और मान लेता है यही सत्य है, परिणाम में उसकी दुर्गति हो जाती है। क्योंकि आप आए थे जीवन मुक्त होने के लिए, सिर्फ अवसर मिला है आपको जीवन मुक्त होने का। ये मनुष्य शरीर बहुत ही भयावह संसार है। छोटे छोटे जीवों के साथ कैसा अत्याचार हो रहा है, लोग अपनी रसेंद्री को तृप्ति करने के लिए कैसे कैसे, पूछो, बहुत संसार विचित्र है, बहुत विचित्र है। बचो, तुम्हें जो मनुष्य शरीर मिला इससे मुक्त होने के लिए मिला है। कहीं हम चूक ना कर बैठे, परिवार में आसक्त होकर, घर में आसक्त होकर, अपने को ये मानकर हम तो गृहस्थ हैं, हमारा यही धर्म केवल है। तुम न गृहस्थ हो न विरक्त हो, तुम भगवान के अंश हो। अपने आत्मस्वरूप प्रभु को प्राप्त करना तुम्हारा परम कर्तव्य है। सा वै पुंसाम परो धर्मो यतो भक्ति अधोक्षजे। भगवान श्री कृष्ण के चरणों में भक्ति हो जाना यही जीवन का परम लाभ है, यही परम धर्म है। जो इस शरीर में अहंकार कर लेता है, शरीर का अहंकार, मैं स्त्री मैं पुरुष, मैं विद्वान मैं जवान मैं रूपवान मैं गुणवान मैं धनवान, ये सब अहंकार के अंतर्गत ही आता है। और जो घर में आसक्त होकर ममता कर लेता है, ये मेरा मकान, ये मेरी दुकान, ये व्यापार, ऐसा वो इस फंदे में ऐसा फंस जाता है कि फिर उसे धाम जाना है, सत्संग करना है, नाम जप करना है, भगवत भजन करके जीवन मुक्त होना, ये सब उसके लिए बेकार की बातें लगती है। अरे कौन ये तो जिन निठल्ले जिनके कोई काम नहीं बाबा जियों को वो करे, हमारे पास तो बहुत काम है, बेटी दामाद लड़का बहू परिवार, ये जाल है माया का। अपने वास्तविक कर्तव्य की तरफ दृष्टि यदि नहीं रखी तो ये सब व्यर्थ हो गया। वास्तविक कर्तव्य है भगवत प्राप्ति, ये सच्ची मान लीजिए सबके लिए। कब जगोगे? अगर इस जन्म में नहीं जगे तो कब जगोगे? जब से सृष्टि हुई यही सब करते चले आए। ये बहुत बढ़िया अवसर प्रभु ने दिया, जाग जाग, ये जागने के लिए अवसर दिया है। जाने तब ही जीव जग जागा, जब सब विषय विलास विरागा। जाग जा, जे ही तू जगेगा तेरा स्वप्न टूटेगा तो तुझे दिखाई देगा। जेहि जाने जग जाए हेराई, जागे जथा स्वप्न भ्रम। ये सब भगवती माया के द्वारा रचित नाटक है।
भगवान श्री कृष्ण स्वयं कह रहे हैं, कर्मभिर्गृह मेधी यैरिष्ट्वा मामेव भक्तिमान तिष्ठेदवनं वोपविशेत् प्रजावान वा परिव्रजेत् यत्स्वासक्त मतिर्गेहे पुत्रवित्तैषणातुरः स्त्रैणः कृपणधीर्मूढो ममाहमिति बध्यते। गृहस्थ को भक्तिमान होना चाहिए। आए हुए अतिथियों की सेवा, संत सेवा, ठाकुर सेवा और जो भी, और निरंतर नाम जप, जो भी अन्न धन है उससे हम जब गौ सेवा, अतिथि सेवा, ठाकुर सेवा, संत सेवा ये करते हैं ना, तो हमसे कुछ ऐसे अपराध होते रहते हैं जो जाने अनजाने में। जैसे कोई कृषि करता, खेती करता है तो जोतने में या ऐसे पदार्थ फेंके जाते हैं फसल रक्षा के लिए, जिससे बहुत से जीव मरते हैं। सोहनी लगाने में बहुत से जीव मरते हैं। कई ऐसी प्रक्रियाएं हैं जिसमें बचाना भी चाहे तो नहीं बचा सकते, बहुत से जीवों की हत्या हो जाती है। यदि अतिथि धर्म का, साधु सेवा, ठाकुर सेवा, गौ सेवा, ऐसी सेवाएं होती है, भगवत स्मरण होता है, तो निष्पाप होकर वो भक्तिमान गृहस्थ भगवत प्राप्ति के योग्य हो जाता है। भक्तिमान पुरुष गृहस्थोचित शास्त्रोक्त कर्मों के द्वारा मेरी आराधना करता हुआ अगर घर में ही वास करता है और मेरे भक्ति मार्ग का अनुसरण करता है घर में रहकर, तो भी वो भगवत प्राप्त हो जाता है। समय नहीं है उसको कि वृंदावन अखंड वास करे, कभी कभी समय निकालकर वृंदावन आ गया, सत्संग रोज सुने, शास्त्रों का स्वाध्याय करे। आजकल तो यंत्रों के द्वारा सुविधा है, हम किसी भी संत महापुरुष के वचन श्रवण कर सकते हैं। कुछ समय ऐसा निकाले, एकदम एकाग्रता पूर्वक भगवत चिंतन करना, नाम जप करना, तो गृहस्थी में रहते हुए वो भक्तिमान पुरुष भगवत प्राप्ति कर सकता है। अगर उसका पुत्र सयाना हो गया है और लगता है कि ये गृहस्थी को संभाल लेगा, तो उसको चाहिए कि जबरदस्ती परिवार का त्याग करके भगवत मार्ग का पूर्ण रूप से अनुसरण कर ले। बरबस राज सुतहि नृप दीन्हा, हरिहित आप गवन बन कीना। फिर उसमें मोह की गुंजाइश न रखे, जबरदस्ती ना चाहते हुए भी मन आसक्त है, राग कर रहा, पर छोड़ देना चाहिए। पुत्र शयाना हो गया, परिवार का भार उस पर छोड़ करके भगवत मार्ग का अनुसरण करे। और आजकल भगवत कृपा से ऐसे पुत्र होते हैं कि भार रखने की जरूरत ही नहीं है। माता पिता को छोड़ दिया और विदेशों में जाकर के ब्याह करके नौकरी करते, माता पिता किस स्थिति में पता ही नहीं, अपने आप बैरागी बना देते हैं, तुम्हें राग करने की जरूरत नहीं।
ज्यादा राग करोगे तो अनाथालय में छोड़वा देंगे, वृद्धालय में जहां वृद्धों की सेवा होती है। बहुत सावधान, स्वयं भगवान आदेश कर रहे हैं, यदि पुत्रवान हो, पुत्र शयाना हो गया हो तो घर गृहस्थी का भार सौंप करके मेरी प्राप्ति के लिए पूर्ण तन्मयता पूर्वक भजन करे, संन्यास मार्ग को स्वीकार कर ले। जो लोग मेरी आज्ञा के अनुसार गृहस्थ जीवन ना बिता करके परिवार के जनों में फंस जाते हैं, घर में आसक्ति कर लेते हैं, स्त्री पुत्र और धन की कामना में फंसकर हाय हाय करते हुए वृद्धावस्था आ गई, मूढ़तावश स्त्री लंपटता, मोहवश पुत्र प्रियता और कृपणतावश धन की प्रियता, फिर वो इस फेर में पड़कर नरक जाते हैं, फंस जाते हैं। प्रायः ऐसा ही हो रहा है, हम अपने जाल में खुद फंसते चले जा रहे हैं। जब हमें मुक्त होने का प्रभु ने अवसर दिया मनुष्य शरीर, तो इतना राग फैला लिया पूछो मत। अनाथा मामृते दीनाः कथम जीवंति दुखिताः। हे उद्धव, जो मेरी आज्ञा नहीं पालन करते, प्रभु की क्या आज्ञा है? परिवार में राग न करते हुए, मेरा स्मरण करते हुए कर्तव्य का पालन करो, अतिथि सेवा, ठाकुर सेवा, गौ सेवा, संत सेवा करते हुए भजन परायण रहो। अगर ये आज्ञा पालन नहीं करते तो उनके हृदय में बैठ जाता है क्या, हाय हाय ये मेरे बच्चे बहू ये सब बिगड़ जाएंगे अगर हम भजन करने लगे। हमको तो रात दिन इन पर डांट लगानी होती है तभी ये अच्छे रहते हैं, और मेरे बिना ये सब कैसे जिएंगे। और वो मना रहे हैं कि मर जाए। ये बुढ़ौना दरवाजे में बैठे कफ डालता रहता, खांसता रहता है, हल्ला मचाता रहता है। भगवान इसे पूछ लो, परिवार के मनाते हैं, और वो सोच रहा है, लाठी लिए चश्मा संभाल के देखता रहता है कौन आए कौन गए, और वो सोचता रहता है अगर हम मर गए तो सब बर्बाद हो जाएगा, और वो मना रहे ये मर जाए तो आबाद हो जाए हम। बहुत विचित्र भगवान की माया है। अगर मैं न रहा तो ये मेरे वृद्ध परिवार, ये मेरी पत्नी, ये मेरे बच्चे बहू सब कैसे, मेरे बिना तो इस सृष्टि का काम नहीं चलने वाला। वो ऐसा सोचता है। और है किसी का, स्वयं जाके वो कुछ कर नहीं सकता, लाठी लिए दरवाजे पे बैठा वो गणित लगाता रहता है, अगर मैं ना हूं तो पूरा घर बर्बाद हो जाए, ऐसे सोचता रहता है। ये भगवान कह रहे हैं, कोई व्यक्ति नहीं बोल रहा, स्वयं जगत गुरु सबके अंतःकरण में बैठे हुए जो जान रहे वही बोल रहे। वो हाय हाय करता रहता है। जब उसके भजन का समय था तो भोगों में लगा, अब जब जाने का समय हुआ तो अब एक बार भी रामकृष्ण हरि नहीं निकल रहा।
एक बार पूज्य स्वामी श्री वामदेव जी महाराज अपनी मंडली के सहित विचरण कर रहे थे तो देखा कि एक जवान आदमी एक बूढ़े को जूते से पीट रहा है और बूढ़ा बेचारा विकल हो रहा है। जब वो पीट के घर में गया तो स्वामी जी महाराज मंडली को रोके और अपना स्वयं गए अकेले और कहा, बाबा ये जो पीट रहा था ये कौन है? ऐसी दुष्टता, जवान होते हुए वृद्ध को पीट रहा था। तो बोले तुम कौन हो? बोले हम मंडली के साथ विचरण करते हैं, साधु वेशधारी हैं हम। ये तुम्हें कौन पीट रहा? बोले हमारा लड़का हमें पीट रहा था। अरे बोले ऐसे दुष्ट लड़के का त्याग करो, चलो मंडली के साथ खूब आराम से खाओ पियो भजन करो, तुम्हारी वृद्धावस्था है। बोले लड़का हमारा पीठ हमें रहा, तेरे को क्या परेशानी, तू भाग यहां से। स्वामी श्री वामदेव जी महाराज प्रणाम किए कि हे हरि तुम्हारी बड़ी विचित्र माया है। बड़े महापुरुष हुए स्वामी श्री वामदेव जी महाराज। बोले बड़ी विचित्र, स्पष्ट आज्ञा कर रहे हैं मंडली में रहो, अब बुढ़ापा आ गया, देखो लड़का पीट रहा, काहे को ऐसे दुष्ट स्वभाव वाले लड़के के पास रहोगे। डांट दिया। यह है भगवान की विचित्र माया। स्वयं भगवान अहो में पितरो वृद्धो भार्या बालात्मजात्मजाहा अनाथा मामृते दीना कथम जीवंती दुखिता। मेरे बिना ये बेचारे कैसे जिएंगे, सबके बेटा देख लो। यदि भगवत चरणों का आश्रय नहीं है तो यही दिमाग में बैठा है कि अब अगर मैं कहीं हटा तो पूरी सृष्टि गिर जाएगी, मेरे से ही है। एक मार्ग में कुत्ता आगे आगे जा रहा था, पीछे से लदी हुई गाड़ी जा रही थी सामान की, तो पीछे गाड़ी को देखता तो गाड़ी आ रही थी, सोचा मेरे ही आकर्षण से गाड़ी आ रही। थोड़ी देर चला और बड़े गर्व था कि जैसे मैं चल रहा हूं वैसे ही गाड़ी चले। फिर सोचा देखें हटकर, और जो ही हटा तो गाड़ी निकल गई। उसने सोचा मेरा भ्रम था, बिल्कुल वही भ्रम हमें है, अभी मर जाओ तो कुछ बिगड़ने वाला नहीं, वैसे ही सृष्टि चलेगी और ऐसा ही हो रहा है। लेकिन ये भ्रम है कि मेरे द्वारा ही ये परिवार पोषित है, इनका जीवन मेरे ना रहने पर व्यर्थ हो जाएगा, ऐसी वो चिंता से ग्रसित रहता है। जो इस प्रकार घर गृहस्थी के बंधन से बंधा हुआ है, जिसने कभी प्रभु का भजन नहीं किया, वो विक्षिप्त चित्त, गृहस्थासक्त, मूढ़ बुद्धि, विषय भोगी कहां जाता है? बोले वो घोर तम में नरकों को प्राप्त होता है। जो ये दलीलें देते हैं, मैं गृहस्थ हूं, मेरा भजन से कोई मतलब नहीं, बस कमाओ खाओ भोगो और भगवान खूब प्रसन्न हो जाएंगे इससे। नहीं, आप अपने कर्तव्य का पालन भगवत स्मरण करते हुए करिए। भगवान अर्जुन जी को आदेश करते हैं, माम अनुस्मर युद्ध से, मेरा स्मरण करते रहो।